नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को कैसे लेना चाहिए और कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यहां भी डिस्कस करेंगे कि कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्त सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप का उपयोग सूखी खांसी को ठीक करने के लिए और गले में खराश को ठीक करने के लिए कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्टस सिरप सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों से भी राहत दिलाती है सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षन जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आख नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और नाक का बंध होना आधी लक्षन सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी होने पर हो सकते है Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप की वज़ा से कुछ Side Effects हो सकते हैं जैसे मुण में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, चक्कर आना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन्द अधिक आना, कब्स होना या दस्त होना, भूक कम लगना, छाती में जलन होना, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना आदी साइड एफेक्ट्स कोफारिस्ट डी एक्स सिरप की वज़ा से हो सकते हैं, अब हम डिस्कस करेंगे की कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को कैसे लेना रेकमेंड़ होता है, कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम साल से लेकर बारा साल के बच्चों को डॉक्टर धाई मिलिलीटर को फारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सला देते हैं। कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। क्या सावधानियां रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए। जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवशकता होती है। क्योंकि कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन अधिक आ सकती है। कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को लेना रेकिमेंड़ नहीं होता है। अगर आपको कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप को लेते हुए एक सब्ता से भी अधिक का समय हो चुका है। और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है, तो आपको डॉक्तर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए। ताकि आपका डॉक्तर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जांच करवा सके। अगर किसी व्यक्ति को कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तस सिरप या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है। तो ऐसे व्यक्तियों को कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तस सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए। और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अगर आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कोफारिस्ट डी एक्स लिंक्तिस सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।